ठीक है, सबसे पहला तो आते हैं कोण क्या होता है, एंगल क्या होता है। अब आपको लगेगा भी ये तो अजीब पागल टाइप का आदमी है तो छोटी बात बता रहा है। छोटी बात है, जरा देखिए ध्यान से, एंगल नापते कैसे हैं। आप कहेंगे भी कम वो प्रोटेक्टर होता है, चांदा उसे नाप लेते हैं। देखिए जैसे आपको एंगल बनाना है इस लाइन पर, ठीक है, अगर आपका एंगल पॉजिटिव है, धनात्मक है, तो उसको हमेशा एंटी क्लॉकवाइज बनाएंगे इस प्रकार से। पहली बात ये सीख लें आप, पॉजिटिव का मतलब होता है वो एंटी क्लॉकवाइज बनेगा, ठीक है, और अगर नेगेटिव एंगल है तो हमेशा क्लॉकवाइज बनेगा। तो पहली बात तो आप समझ लें कि एंगल बनता कैसे है। पॉजिटिव एंगल एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी के चलने की दिशा के अपोजिट, घड़ी ऐसे है, ऐसे घड़ी, घड़ी ऐसे चलती है ना, ऐसे बनाएंगे तो पॉजिटिव और घड़ी की तरफ बनाएंगे तो निगेटिव, पहली चीज, ठीक है। अब एंगल को मेजर करने के तरीके कितने होते हैं? देखो, एक तो degree मेजरमेंट होता है, इसमें हिंदी वर्ड भी इंग्लिश वर्ड ही तरह चलेंगे, ठीक है, इंग्लिश में ही लगभग टर्मिनोलॉजी होती है। एक तो degree मेजर होता है, पहला जो एंगल का माप होता है वो degree होता है, degree में आता है। तो degree होती क्या है समझ लीजिए आप। अगर 90 degree आपने पढ़ा होगा, 90 degree, तो 90 degree के अगर 90 टुकड़े कर दें आप, 90 टुकड़े कर दें, तो एक टुकड़ा एक degree कहलाता है। 90 degree को, 90 degree को, ये 90 degree है, इसके 90 टुकड़े कर दें ऐसे ऐसे, 90 टुकड़े कर दें, हम 90 हम कर नहीं सकते, तो छोटे छोटे कर नहीं पाएंगे, तो एक टुकड़ा एक degree कहलाता है। समझ में आ गया? एक degree के 60 टुकड़े कर दें तो एक मिनट कहलाता है, यानी एक degree बराबर 60 मिनट, ये मिनट का साइन होता है। यानी एक तरीके से एक degree ये हुआ, अब इतना बड़ा तो नहीं होता है, इसके 60 टुकड़े आपने कर दिए तो एक टुकड़ा होगा एक मिनट, मिनट का ये साइन होता है। उस एक मिनट के आप 100 टुकड़े, सॉरी 60 फिर टुकड़े कर दें तो एक सेकंड होता है, तो एक मिनट is equal to 60 second. तो ये तो degree मेजरमेंट होता है, degree, मिनट और सेकंड, ये degree मेजरमेंट होता है, ठीक है। दूसरा होता है radian में मेजरमेंट, radian में मेजरमेंट, radian हिंदी में भी कहते हैं, इंग्लिश में भी कहते हैं, ठीक है। दूसरा है radian, ये degree है आपका, degree. दूसरा है radian. देखिए radian क्या होता है, अगर कोई मान लिया ये एक सर्कल है, ठीक है, ये इसका सेंटर है, ये इसकी रेडियस आपने 1 मान ली, यूनिट 1 मान ली, और जितनी रेडियस मानी उतना ही बड़ा ये आर्क है, तो ये जो कोण होता है ना, इसको कहते हैं एक radian. आप जानते हैं कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या होता है, एंगल इज इक्वल टू होता है आर्क अपान रेडियस।
आर्क अपान रेडियस, ये हमने पढ़ रखा है चाप बटे त्रिज्या, ये हमने बहुत छोटे क्लास से पढ़ा हुआ है। तो आर्क वन है, रेडियस वन है, तो ये वन आया, इसमें जो यूनिट आएगी वो radian कहलाएगी, ठीक है, इसको radian कहते हैं, angle is equal to radian. और पाई radian बराबर 180 degree होता है, pi radian is equal to होता है 180 degree. अब अगर आपको radian में कन्वर्ट करना है, अच्छा इस फार्मूले से जो भी वैल्यू आएगी उसकी यूनिट, उसकी इकाई radian ही रहेगी, ध्यान रखिएगा, वो चेंज नहीं होगी, ठीक है। पाई radian 180 degree होता है, तो अगर radian को बदलना है तो पाई radian 180 degree, एक radian one upon one eighty upon pi degree. और अगर degree को radian बदलना है तो उल्टा लिख दो, वन एट्टी degree बराबर पाई radian, तो एक degree बराबर, जैसे होता नहीं आपसे कहा भाई एक किलो चीनी का दाम चालीस रुपए, तो तीन किलो का तीन इंटू चालीस, चालीस रुपए की एक किलो, तो पांच सौ रुपए कितने किलो होगी, तो उल्टा लिख देते हैं चालीस रुपए की एक किलो, एक रुपए के चालीस, एक बटे चालीस, ठीक है, तो उल्टा लिख देंगे। तो ये degree और radian में होता है, ठीक है। और जो वन radian जो हुआ, अगर हम वन radian निकालें, वन radian तो कैसे निकलेगा, 180 बटे पाई degree. फिर पाई की वैल्यू यहाँ ट्वेंटी टू बाई सेवन रखेंगे, इसकी वैल्यू मैं डायरेक्ट बता देता हूँ, उसको नोट कर लीजिएगा, 57 degree 16 minute, 57 degree 16 minute होती है, वैल्यू याद भी रखिएगा, ठीक है। तो ये radian को एंगल में बदलना और एंगल को radian में बदलना, ये होता है फार्मूला। एक और मेजरमेंट होता है ग्रेड मेजरमेंट, ठीक है, उसको भी देख लें आप, ग्रेड क्या होता है। देखिए 90 degree का जो एंगल होता है, इसको ग्रेड हिंदी में भी कहते हैं, ग्रेड ही कहते हैं। आपके यहाँ क्वेश्चन नहीं है इसके, मैं केवल समझा रहा हूं आपको, ये ग्रेड मेजरमेंट है। अगर आप 90 degree के 90 degree के 100 टुकड़े कर दें, अभी 90 टुकड़े कर रहे थे, अभी 90 degree के 100 टुकड़े कर रहे थे, तो एक टुकड़ा एक टुकड़ा एक ग्रेड कहलाएगा, ठीक है। यानी एक तरीके से एक ग्रेड, ये 90 degree था, आपने इसके 100 टुकड़े कर दिए, फिर आप एक टुकड़े के फिर 100 degree कर दीजिए, तो एक टुकड़ा एक मिनट कहलाएगा। और एक मिनट के फिर 100 टुकड़े कर दीजिए तो एक टुकड़ा एक सेकंड कहलाएगा। तो वन ग्रेड जी लिखते हैं is equal to hundred minute और one minute is equal to hundred second. अब आप कहेंगे साहब ये बताइए वन मिनट सिक्सटी ये माने या हंड्रेड माने, ये ग्रेड मेजरमेंट होता है। कभी आप साइंटिफिक कैलकुलेटर लेके देखिए, उसमें ऊपर लिखा होता है डी जी आर एंगल में, तो जब डी पे सेट करते हो तो degree में एंगल देता है, जब जी में सेट करते हो तो ग्रेड में एंगल देता है, तो आर में सेट करते हो तो radian में एंगल देता है, ठीक। फिलहाल आपके यहाँ radian और degree का ही कंसेप्ट है, इसलिए उसी को हम डिस्कस करेंगे। अब हम बात करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 3.1। पहली एक्सरसाइज है और चूँकि आप बड़े हो गए हैं और बड़े के हिसाब से ज़रा मैथमेटिक्स भी थोड़ा बड़ी हो गई है। अभी तो आप NCERT लगा रहे हैं और अगर आप सीबीएसई बोर्ड में हैं तो सीबीएसई में लोग आरडी शर्मा प्रेफर करते हैं और आरडी शर्मा में बहुत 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 सारे क्वेश्चंस हैं, ठीक है। पहले तो NCERT देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, एक्सरसाइज हम कर रहे हैं 3.1, 11th क्लास की मैथमेटिक्स है, ठीक है, ये सभी बोर्ड के लिए है, NCERT में डिस्कस कर रहा हूं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित degree माप के संगत radian माप ज्ञात करिए। You convert this degree measurement into radian, यानी आपको निकालना है पहले पार्ट में 25 degree को आपको radian में कन्वर्ट करना है, degree को radian में करना है। तो उल्टा लिखेंगे तो आप लिखेंगे कि 180 degree is equal to क्या होता है, पाई radian होता है। तो 1 degree क्या हो जाएगी, पाई अपान 180 radian. ये तरीका होता है, इसको यूनिटरी मेथड कहा जाता है, एक एक नियम कहा जाता है। छोटे क्लास में पढ़ाया जाता है कि एक किलो चीनी का दाम पचास रुपए है तो पाँच किलो चीनी का दाम, तो एक किलो बराबर पचास रुपए, पाँच किलो बराबर मल्टीप्लाई, एक किलो का दाम पचास रुपए तो सत्तर रुपए में कितनी होगी, तो पचास रुपए का एक, एक रुपए का एक बटे पचास, सत्तर रुपए का एक बटे पचास इंटू सत्तर, तो यही उल्टा लिखा हुआ है यहाँ पर। तो जब, जब आप पच्चीस degree लिखेंगे, पच्चीस degree बराबर तो पाई अपान वन एट्टी इंटू पच्चीस, काहे में बदल जाएगा, radian में बदल जाएगा। अब इसको काटना पीटना आपको आता होगा, पचम पच्चीस, ये कितना आएगा, पाँच तिया पंद्रह, पाँच छक्का तीस, तो five pi by thirty six radian. ये पहला पार्ट हो गया। सेकेंड पार्ट वो क्या कहता है, सेकेंड पार्ट कहता है minus forty seven degree thirty minute, minus forty seven degree thirty minute. अब प्रॉब्लम यहां पर आ गई कि भाई degree की बात करते तो ठीक था, मिनट घुस गया करके, तो पहले आप इसको degree में कन्वर्ट करिए। देखिए ध्यान से, अभी मैं आपसे बता रहा था कि एक मिनट जो होता, एक जो degree होता है वो 60 मिनट होता है, तो एक मिनट हो जाएगा वन अपान सिक्सटी degree, तो थर्टी मिनट हो जाएगा थर्टी अपान सिक्सटी degree, यानी वन बाई टू degree. तो ये एक्चुअल में वन बाई टू degree है। तो ये कैसे लिखा जाएगा, तो माइनस तो एंगल निगेटिव है, केवल निगेटिव एंगल बताता है कि जब मैंने कोण बनाया होगा तो क्लॉकवाइज बनाया होगा और कोई मतलब नहीं है। तो ये 47 degree है और प्लस ये हाफ degree है, तो हमने 47 प्लस हाफ करके बाहर degree लगा दिया। तो जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा, माइनस दो सौ चौदह, दो चौको आठ एक नौ, चौरानवे प्लस एक बटे दो degree, यानी यह आएगा माइनस पंचानवे बटे टू degree. इसको आपको radian में चेंज करना है, ठीक है। देखिए कैसे चेंज करेंगे, इसी में चेंज कर लेते हैं।
देखिए आपने कहा भी 180 degree पाई radian होता है, एक degree पाई पर 180 radian होता है, तो minus ninety five by two degree क्या होगा, तो माइनस तो रहेगा रहेगा चूंकि माइनस बाहर आ जाएगा, पाई पान 180 इंटू ninety five by two काहे बदलेगा ये, ये radian में बदलेगा। कैलकुलेट कर लीजिएगा इसको, काहे से काटेंगे, पांच इक्कम पांच, चार पांच नवा पैंतालीस, पांच तिया पंद्रह, पांच छक्का तीस, माइनस उन्नीस पाई बाई बहत्तर radian. इसके बाद आता है 240 degree. अगला पार्ट है कि 240 degree को बदलिए, ठीक है, इसी में बार बार चेंज करेंगे हम। थर्ड पार्ट कह रहा है कि 240 degree को चेंज करिए। थर्ड पार्ट, पहले का थर्ड पार्ट कि 240 degree is equal to कितने radian, तो आप वही चीज है 180 degree pi radian, 1 degree pi upon 180, तो 240 degree is equal to pi by 180 into two forty का हम बदलेगा radian में, तो जीरो जीरो कट गया, छह चौक चौबीस आया, छह चौक अठारह आया, तो कितना आएगा four pi by three radian. ये 240 degree हो गया। अब कह रहे हैं 520 degree को बदलिए, अगला है 520 degree, तो फोर्थ पार्ट आ गया 520 degree. 520 degree कितने radian होगा, तो यहां जब 520 लिखेंगे तो आएगा pi by 180 into five hundred twenty, काहे बदलेगा radian में, जीरो जीरो कट गया, दो से काट दो, दो में अठारह, दो से काट दो, दो दूनी चार, एक चौक छाक बारह, छब्बीस, अब कटेगा नहीं तो आएगा छब्बीस पाई बाई नाइन radian. तो ये आपका radian में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अगले में कह रहे हैं कि radian में दिया है degree में निकालिए, तो ये थोड़ा टेक्निकल होता है, ध्यान समझिएगा, थोड़ा सा टेक्निकल है, ज्यादा नहीं है, लेकिन अब थोड़ा तो ही है। देखिए ध्यान से, अब इसको मैं रब कर देता हूं। देखिए radian को degree में बदलना है, दूसरे का पहला पार्ट, ऐसा नहीं कि radian पाई में ही लिखा हो, हमने कहा angle is equal to arc upon radius, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, तो इससे जो भी निकलेगा वो radian में ही निकलेगा, ठीक है। तो 11 बाई 16 radian है आपका, 11 बाई 16 radian को आपको degree में बदलना है, ठीक है। तो अब उल्टा लिखेंगे कि 180 degree बराबर क्या होता है, पाई radian, तो सॉरी degree को नहीं बदलना, radian को बदलना है, तो इस पहले पाई radian लिखिएगा, पाई radian is equal to 180 degree. तो 1 radian is equal to 180 upon pi degree. तो 11 upon 16 radian is equal to 180 upon pi into 11 upon 16। काहे बदल गया? degree में। अब इतना आंसर छोड़ना पर्याप्त नहीं है, आपको पाई की वैल्यू लिखनी पड़ेगी, इसको डिवाइड करके शो करना पड़ेगा कि आप लिख क्या रहे हो। सावधान, देखो 180 अपान पाई की वैल्यू बाईस बटे सात ऊपर जाएगा, इंटू ग्यारह ऊपर लिखा है, नीचे 16 लिखा हुआ है, ठीक है। तो 11 से कट गया, पहले मालूम ग्यारह दूनी बाईस, दो से कट जाएगा ये 90, तो ये ऊपर आ गया। अच्छा ये दो से कट जाएगा, दो और सोलह, ये पैंतालीस आएगा, तो ऊपर क्या आ गया 45 into seven upon eight, कितने काहे बदल रहा है ये degree में, 45 into seven upon eight degree. अभी इतना भी आंसर नहीं छोड़ सकते आप, ठीक है। तो इसका मल्टीप्लाई करेंगे, सात नौ पैंतीस, सात या तीन, सौ अट्ठाईस, तीन इकतीस बटे एट, कायम बदलेगा degree में। अब इसको degree में बदलने का जो तरीका होता है उसको समझिएगा। देखिए इसको डिवाइड करिए आप, 315 को आपको 8 से डिवाइड करना पड़ेगा। अभी degree में चेंज हो रहा है तो ये वैल्यू जो आएगी, देखिए एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ये हो गया, ग्यारह में चार गए सात, यहाँ कुछ और बचेगा नहीं, ये पाँच लिखा, आठ सत्ते छप्पन, अठारह चौवन नौ बहत्तर, आठ नियम बहत्तर, एट नाइन जा सेवेंटी टू, यहाँ बचेगा थ्री। अब इतना degree तो आ गया, लेकिन आपको पॉइंट में नहीं लिखना है, ध्यान रखिएगा। अब ये तीन degree बचा है और एट से डिवाइड करना है। अब तीन degree एट से डिवाइड नहीं हो सकता, तो मैं क्या करूंगा, इसमें 60 से मल्टीप्लाई कर दूंगा और ये 180 आ जाएगा और ये मिनट में आ जाएगा। अब ये हो गया कन्वर्ट मिनट में। अब 8 से जो डिवाइड करोगे 180 को, वो मिनट में आएगा, तो कितना आएगा, आठ दूनी सोलह, दो अठारह बीस, आठ दूनी सोलह, चार। अब ये 22 मिनट आ गया। अभी भी इसको आप डिवाइड नहीं कर सकते, पॉइंट पे लिखेंगे नहीं, तो इसको फिर 60 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 240 हो गया। अब इस 240 को आप फिर 8 से डिवाइड करेंगे तो कितने बार जाएगा, वहीं लिखेंगे हम, आठ चौ आठ त्रिक चौबीस, और जीरो और यहाँ जीरो, ये सेकंड हो गया। तो ये पूरी, हाँ अगर ये पूरा ना जाता तब इसको डेसिमल में लिख सकते हैं दशमलव में, लेकिन इधर नहीं लिखेंगे। तो ये वैल्यू कितनी आएगी, ये वैल्यू आई आपकी, ये फेयर वर्क है, पूरा दिखाना पड़ेगा आपको। ये वैल्यू आई है आपकी 39 degree 22 मिनट और 30 सेकेंड। इस प्रकार से आप radian को degree में चेंज करेंगे। degree में चेंज करना थोड़ा टफ होता है क्योंकि इसको पाई के टर्म में लिखना पड़ता है, यानी उसको आपको पाई के रख करके degree मिनट में चेंज करना पड़ता है। इसके बाद आ रहा है माइनस फोर radian. देखिए ध्यान से, माइनस फोर radian को कन्वर्ट करना है। क्योंकि कन्वर्ट करने का तरीका टेक्निकल है इसलिए बहुत ध्यान से देखिएगा। तो पाई माइनस फोर radian कितने degree होगा ये बताना है, ये सेकेंड पार्ट आपका है। तो अब जानते हैं पाई radian 180 degree होता है, एक radian ऐसे होता है। माइनस फोर radian कितना होगा, तो 180 अपान pi into minus four degree. इस माइनस से कोई लेना देना आपका नहीं है, माइनस केवल ये इंडिकेट करता है कि आपका जो एंगल है वो निगेटिव है। तो ये माइनस बाहर कर दो, 180 into four upon twenty two into seven ऊपर जाएगा, ये दो से कट गया, दो दूनी चार, ये ग्यारह आएगा, मल्टीप्लाई तो हो नहीं सकता ये, तो माइनस सात से इसका मल्टीप्लाई करो, कितना है, एटीन टेबल तो आपको आती नहीं होगी, सतवर छप्पन के छह, हाथ है आप पांच, सात कम सात पांच बारह इंटू टू अपान एलेवन, तो ये आएगा आपका माइनस का, ये होगा दो सौ बावन, जीरो सात बारह तो पाँच, दो सौ बावन बटे ग्यारह degree. अब इसको degree को degree मिनट में कन्वर्ट करके दिखाना पड़ेगा। देखिए माइनस से कोई मतलब नहीं है। अब 2520 को मैं 11 से डिवाइड करता हूं तो 11 दूनी 22, 3 32, 11 दूनी 22, 10 0 और 11 नियम निन्यानवे, एक। तो ये तो आपका दो सौ उनतीस degree आ गया। तो ये तो आ गया आपका माइनस में आई है 229 degree. लेकिन अब आपका एक degree बचा, वन degree 11 से डिवाइड नहीं हो सकता, तो इसको मैंने 60 से मल्टीप्लाई कर दिया, ये बन गया 60 सेकेंड। तो ग्यारह पच्चीस पचपन, पचपन, यहां बचेगा पांच सेकेंड। अब ये पांच सेकेंड आ गया, ये सेकेंड में, सॉरी मिनट में, सॉरी क्या कर रहे हैं, ये मिनट में आ गया, ये पांच मिनट हो गया। अब ये पांच फिर बचा मिनट में, तो इसको 60 से मल्टीप्लाई करा तो आ गया छप्पन छह तीस, तीन सौ सेकेंड। अब इसको डिवाइड करो तो ग्यारह दूनी बाईस, आठ अस्सी ग्यारह सत्तर सतहत्तर तीन तीस पॉइंट ग्यारह दूनी बाईस, लगभग 27.2 या केवल 27 सेकेंड लिख सकते हैं। Point two is very small value, अगर 27.5 होता तो इसकी वैल्यू एक बढ़ा देते हम। तो ये आपका चेंज हो गया। थर्ड पार्ट, फोर्थ पार्ट अपने आप करेंगे, थोड़ा इजी है, फिर भी देख लीजिएगा। ठीक है, थर्ड पार्ट क्या कह रहा है, ये निगेटिव वैल्यू आएगी, इस प्रकार से चेंज करना थोड़ा सा टफ है। टफ इसलिए ही हो गया कि यहाँ पाई का लफड़ा आ गया। देखिए अब आपको थर्ड पार्ट में कह रहा है कि आप फाइव पाई बाई थ्री को बदलिए। थर्ड पार्ट में आपसे कह रहा है कि five pi by three radian की वैल्यू degree में बदलनी है। तो जब यहां लिखेंगे five pi by three radian तो यहां क्या हो जाएगा, one eighty by pi into five pi by three. इस क्वेश्चन में मजा आ गया क्योंकि इसमें पाई पाई कट गया और पाई का लफड़ा खत्म हो गया। ठीक है, तो पांच तिशंग अठारह जीरो, तो ये तीन सौ degree डायरेक्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगला seven pi by six change कर लीजिएगा। अब जरा थर्ड देखिए, थर्ड क्वेश्चन देखिए, थर्ड क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक व्हील है वो एक मिनट में 360 रेवोल्यूशन करता है, 360 चक्कर लगाता है। ठीक है, यानी इन, ये थर्ड क्वेश्चन देखिए, in one second, one second, one minute बोले तो 60 सेकेंड, व्हील मेक्स कितने रेवोल्यूशन, 360 रेवोल्यूशन कहा गया है, चक्कर, 360 degree नहीं, 360 चक्कर लगाता है। तो इन, इन वन सेकेंड कितने चक्कर लगाएगा, 360 अपान सिक्स यानी कि 60, यानी कि 6 रेवोल्यूशन। जरा देखिएगा, एक चक्कर पूरा घूमने में पहिया कितने degree से घूमता है, तो आप कहेंगे 360। कितने एंगल से घूमता है radian में, 2 पाई। देखो ये 360 degree होता ना, 360 को अगर हम degree में होता है ना, अगर radian में कन्वर्ट करें तो क्या करेंगे, 2 पाई से पाई से मल्टीप्लाई करेंगे और 180 से डिवाइड करेंगे तो 2 पाई होता है। यानी एक रेवोल्यूशन में और 2 पाई radian से घूमता है, यानी in one revolution, in one revolution एक चक्कर में wheel moves by 2 pi radian को यहां पर सी बना दिया जाता है। आप radian भी ले सकते हैं, सी ले सकते हैं। और इन कितने रेवोल्यूशन है, 6 रेवोल्यूशन में कितना घूमेगा, 6 इंटू टू पाई radian, यानी कि 12 पाई radian से घूम जाएगा। सी बना देते हैं ऊपर, लिख सकते हैं। ये आपका थर्ड क्वेश्चन है। ठीक है, जरा फोर्थ क्वेश्चन देखिएगा।
फोर्थ क्वेश्चन देखिए, फोर्थ कह रहा है कि एक वृत्त जिसकी त्रिज्या 100 सेंटीमीटर है कि 22 सेंटीमीटर लंबाई की चाप वृत्त के केंद्र पर कितने degree का कोण बनाती है। Find the degree measure of the angle subtended at the centre of the circle of radius 100 centimetre by an arc of length 22 centimetre. देखो ध्यान से, एक्चुअली में ये एक सर्कल है और ये कह रहे हैं इसका जो रेडियस है ना, जो त्रिज्या है वो 100 सेंटीमीटर है। मैंने कहा ठीक है, r is equal to 100 centimetre है, ठीक है, और ये इसका आर्क है, ये आर्क है, इसकी लंबाई मैंने एस मान ली है, तो इस आर्क की लंबाई दी है 22 सेंटीमीटर। तो कह रहे हैं ये आर्क सेंटर पे कितना एंगल बनाएगा, ठीक है। तो आप जानते हैं जो एंगल होता है वो होता है आर्क अपान रेडियस, चाप बटे त्रिज्या। हमने पढ़ा है कि चाप बटे त्रिज्या होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा 22 अपान 100 यानी 11 अपान 50, और ये यूनिट क्या होगी, ये यूनिट होगी radian, क्योंकि हमने बताया था इस फार्मूले से जो भी वैल्यू मिलती है वो radian में मिलती है, और उन्होंने कहा फाइंड the degree measurement. तो वही पहला क्वेश्चन दोबारा पूछना चाहते हैं कि अब इस radian को degree में कन्वर्ट करिए, तो आप यूनिटरी मेथड लगा दो कि पाई radian, ये आप जानते हैं कि जो पाई radian होता है बराबर होता है 180 degree. तो 1 radian, सी लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, वो मैं radian लैंग्वेज लिख रहा हूं, आप सी बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है। तो 180 अपान पाई degree और 11 अपान 50 radian बराबर 180 अपान पाई इंटू 11 अपान 50 degree. अब जरा degree को सॉल्व करिए, 180 पाई की वैल्यू होती 22 by seven into 11 by 50। Calculate करो, ये कटेगा दो बार जाएगा, ये कटेगा 90 हो जाएगा, ये जीरो कटेगा, तो नौ सौ तिरसठ बटे पाँच। अब देखिए ये काहे में आ रहा है, ये degree में आ रहा है, इसको डिवाइड करके दिखाओ। जब 63 को 5 से डिवाइड करेंगे, क्या कर रहा हूं, तो यहां जाएगा पांच इक्कम पांच, एक तीन, पांच दूनी दस, तीन। अब देखिए ये आपका 12 degree तो हो गया, लेकिन जो 3 बचा है ये डिवाइड नहीं होगा, तो आप क्या करेंगे, इसको 60 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 300 का है बदलेगा, ये मिनट में बदलेगा, ठीक। तो 5 से डिवाइड करो जरा, तो पाँच छक्का, ये तो degree हो गया, पाँच छक्का तीस, सॉरी छत्तू का अठारह, क्या कर रहा हूँ, छत्तू का अठारह होगा, 180 हो जाएगा। तो पाँच तिया पंद्रह, तीन जीरो पाँच छक्का तीस, तो ये थर्टी सिक्स मिनट आएगा, twelve degree thirty six minute. इस प्रकार से ये चौथा क्वेश्चन लगेगा, ठीक है। जरा फिफ्थ देखिए, ये बिल्कुल स्टार्टिंग आप पढ़ रहे हैं, बहुत सावधानी से पढ़िएगा, थोड़ा सा टफ नहीं कहेंगे, लेकिन हाँ ये मैथमेटिक है और नाम ही इसका है मैथमेटिक, जो मस्तक पे टिक लगा दे, तो ध्यान से करिएगा इसको। देखिए फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, फिफ्थ हो गया है, सॉरी फिफ्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। ये कह रहा है कि एक वृत्त जिसका व्यास 20 सेंटीमीटर है, व्यास यानी कि डायमीटर, तो डायमीटर को क्या कहते हैं, रेडियस का डबल होता है, रेडियस का डबल दिया है 40 सेंटीमीटर, 40 सेंटीमीटर, तो रेडियस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये 20 centimetre. Length of the chord of 20 centimetre, chord की जो लंबाई है, जो कॉर्ड की लंबाई एल मान लीजिए, ये 20 सेंटीमीटर है। तो कह रहा है कि, अ, find the length of minor arc of the chord, इसके छोटे चाप की लंबाई ज्ञात करिए। फिर समझिएगा, एक वृत्त जिसका व्यास 40 सेंटीमीटर है, एक जीवा 20 सेंटीमीटर लंबाई है, तो इसके संगत छोटे चाप की लंबाई ज्ञात करिए। जरा ध्यान से समझिएगा, डायग्राम थोड़ा टेक्निकल नहीं है। ये एक सर्कल है, इसकी जो एक कॉर्ड है, एक जीवा है, वो जीवा हमने ए बी मान लिया, इसकी लंबाई कितनी है, ये 20 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो ये छोटा वाला आर्क है, ये बड़ा वाला आर्क है, ठीक है। सेंटर से जब इसको मिलाएंगे तो ये रेडियस है, ये भी 20 है, ये रेडियस है, ये भी 20 है, ये एंगल कितना होगा, 60 डिग्री। यही आपसे पूछ रहा है कि छोटा वाला जो आर्क है वो कितना एंगल बनाता है। अगर मुझसे कहते हैं बड़ा वाला आर्क, तो हम ये वाला एंगल निकालते हैं 300 डिग्री, ठीक है। तो जो आपको एंगल निकालना है वो 60 डिग्री है, पाई से मल्टीप्लाई कर दो, 180 से डिवाइड कर दो, काहे में बदल जाएगा, ये radian में बदल जाएगा। अब आप कहेंगे साहब इस फार्मूले से तो radian में ही बदलता है, हमने angle is equal to arc upon radius नहीं लगाया है, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या नहीं लगाया है, ठीक है। तो ये कितना आएगा, छत्तीस अठारह पाई बाई थ्री radian निकल आया। अगर आपसे ये वाला पूछते 300 डिग्री, तो 300 डिग्री तो पाई बाई वन एट्टी करते तो ये आता, डिवाइड करके ये बड़ा वाला आर्क हो जाता, ठीक है। इसके बाद देखिए सिक्स क्वेश्चन देखिए, बहुत ध्यान से समझिएगा, थोड़ा टेक्निकल क्वेश्चन क्योंकि है ही है, वो पहले हम बार बार यही बोल रहे हैं कि टेक्नोलॉजी थोड़ी सी इसमें है। फिर आपको हम बता दें कि जो एंगल बराबर आर्क अपान रेडियस, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या से जो भी कोण निकलेगा, जो भी एंगल निकलेगा, उसकी यूनिट radian ही होगी, ध्यान रखिएगा। कहते हैं in two circles arc of same length, यानी कि देखिए आर्क, सिक्स क्वेश्चन, मैं आर्क को एस मान रहा हूं, पहले आर्क एस वन और दूसरे की लंबाई एस टू, दोनों सेम है, मैंने एस मान लिया, ठीक है। आर्क सेम लेंथ का है, subtends angle 60 degree and 75 degree at the centre. पहला जो एंगल है थीटा वन वो 60 degree का है। अब degree तो उस एंगल को लेंगे नहीं, radian में कन्वर्ट करेंगे, तो हम 60 को कैसे करेंगे, पाई से मल्टीप्लाई करेंगे, 180 से डिवाइड करेंगे, तो pi by three radian. Radian के लिए हम क्या करते हैं, सी। और दूसरा जो एंगल है वो 75 degree है, यानी 75 इंटू पाई बाई 180। पांच से काटो, पांच दो पांच कम पांच, दो पचम पच्चीस, पांच तिया पंद्रह, पांच छक्का तीस, तीस पच पंद्रह, तीन कम तीन बारह, five pi by twelve radian. यानी ये दूसरा एंगल ये हो गया। तो कहते हैं find the ratio of the radii, इसकी जो रेडियस है ना आर वन और are to जो त्रिज्या है, इसका अनुपात ज्ञात करो। देखिए हमने भी कहा angle is equal to arc upon radius, ये हम अप्लाई करेंगे और इस फार्मूले से जो भी हम अप्लाई करेंगे उसका यूनिट क्या आएगा, उसका, उसका यूनिट radian आएगा। इसीलिए मैंने radian में कन्वर्ट किया। देखिए पहला जब लिखेंगे थीटा वन बराबर कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, तो S one upon R one, समझ आई बात। तो यहां से आर वन की वैल्यू क्या निकलेगी, इसको तिरछा गुणा करोगे तो S one upon theta one, ठीक है। इसी प्रकार से are to क्या निकलेगा, S two upon theta two. आपको R one upon R two निकालना है, तो S one upon theta one into S two upon theta two हो जाएगा। मान रखो एस वन की वैल्यू क्या है, एस, थीटा टू की वैल्यू क्या है, five pi by twelve into theta one कितना है, पाई और बाई थ्री ऊपर जाएगा, और एस टू क्या है, एस, एस एस कट गया, पाई पाई कट गया, तीन चौक बारह आ गया, यह आ गया फाइव बाई फोर, यानी आर वन और are to का जो अनुपात है वो फाइव अनुपात फोर होगा। चलिए में एक बड़ा वृत्त है, अब बड़े वृत्त की जो आर्क होगा वो छोटा एंगल बनाएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। ये आपका सिक्स क्वेश्चन है। सेवन देखिए, and the last question of this exercise. देखिए सेवेंथ कह रहा है, कह रहा है कि find the angles in the radian through which the pendulum swings.
If its length is 75 centimetre and the tip describes an arc length of 10 centimetre. समझने की कोशिश करिएगा, एक पेंडुलम है, पेंडुलम ऐसे ऐसे स्विंग करता है, तो जहां पर लटका होता है वो तो सेंटर हो जाता है, सेंटर के ऐसे ऐसे घूम रहा है, ठीक है। तो एक्चुअली में पेंडुलम ऐसे ऐसे घूम रहा है, ठीक है। इसको दूसरी तरीके से डायग्राम बना लीजिए, ऐसे समझ में नहीं आएगा। ये आपका अगर एक सर्कल मैं मान लूं तो एक पेंडुलम ऐसे लटक रहा है और ऐसे ऐसे घूम रहा है ऐसे, ठीक है। तो ये जो इसकी धागे की लंबाई है वो तो रेडियस हो जाएगी, वो कह रहे हैं 75 सेंटीमीटर है, तो आर जो है वो 75 सेंटीमीटर है। और कह रहे हैं जो आर्क बना रहा है, पहले पार्ट में कह रहे हैं ये जो आर्क बना रहा है एस, वो है 10 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर। तो एंगल इज इक्वल टू क्या होता है, आर्क अपान रेडियस, यानी 10 अपान 75, पाँच दूनी दस, दो बार जाएगा, पाँच से काटेंगे, ये पाँच दूनी दस होगा, ये पाँच कम पाँच, पचपन पच्चीस, दो बटे पंद्रह। ये जो वैल्यू निकलेगी ये काहे में निकलेगी, ये radian में निकलेगी, तो इसको डायरेक्ट radian में लिख दीजिए सी, और यही पूछ रहा था radian में। दूसरा पार्ट आपसे कह रहे हैं कि जो आर की लेंथ है वो 15 सेंटीमीटर है, 15 सेंटीमीटर है, तो एंगल इज इक्वल टू क्या होगा, आर्क पान रेडियस, आर्क हो गया 15, ये हो गया 75, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, एक बटे पाँच काहे में, radian में। तीसरा पार्ट कह रहा है कि जो आर की लेंथ है, अब बोले तो बड़ा इजी है, सब बताते चले जा रहे हो, टफ वाला छोड़ देते हो, अरे ऐसी बात नहीं है, ठीक है। ये है आपका 21 सेंटीमीटर, 21 सेंटीमीटर, तो एंगल इज इक्वल टू 21 अपान पचहत्तर, तीन सते इक्कीस, तीन दूनी छः, तो पंद्रह, सात बटे पच्चीस radian. इस प्रकार से ये एक्सरसाइज हो गई। इस एक्सरसाइज को कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट एक्सरसाइज, बहुत से फार्मूले इसमें होंगे। धीरे धीरे आप बड़े हो रहे हैं, होता ना, अब तो बड़े बन जाइए, तो अब तो पक्का बड़े बन जाइए, वरना दिक्कत होगी। Okay, thank you.